हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम देखेंगे 10 ऐसे ट्रिक्स जिससे लोग आपकी वैल्यू करेंगे और आपकी इज्जत करने लग जाएंगे। ये वो ट्रिक्स है जिन्हें आप अपनी जिंदगी में अप्लाई करके लोगों के नजरों में खुद की वैल्यू बढ़ा सकते हैं। साथ ही जानेंगे ऐसा क्या करें जिससे आपको मान सम्मान प्राप्त हो। वहीं जानेंगे अपनी इंपॉर्टेंस लोगों के सामने कैसे बढ़ाएं जिससे कि लोग आपकी वैल्यू करने लग जाएं। साथ ही देखेंगे ऐसा क्या करें कि लोगों के दिल में आपके लिए कद्र, इज्जत और बढ़ जाए। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप किए बिना पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। नंबर वन, respect पाने के लिए सबसे पहले खुद की respect करें। देखिए दोस्तों, हर इंसान चाहता है कि उनके कलीग, दोस्त, परिवार के सदस्य और अन्य लोग उसके काम के लिए उनकी सराहना करें और उन्हें पहचानें, लोग उनकी इज्जत करें। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी respect करें तो इसकी शुरुआत खुद से करें। जी हाँ, अपने आप की इज्जत करना सीखें, अपनी नजरों में खुद को एक अच्छा और काबिल व्यक्ति समझें, खुद से प्यार करें, अपने काम से प्यार करें। आपको खुद पर यकीन होना चाहिए कि आप इज्जत के काबिल हैं, तभी आप लोगों को समझा सकेंगे कि आप सम्मान के लायक हैं। अपनी वीकनेस की बजाय अपनी अच्छाइयों को याद रखें। ये बात हमेशा याद रखें कि आपको इज्जत तभी मिल सकती है जब आप खुद को इज्जत के काबिल समझते हैं। अगर आप खुद को एक नाकाम इंसान समझते हैं, अपने काम को छोटा समझते हैं, अपनी गलतियों को याद करके पछताते रहते हैं, तो आपको कभी भी लोगों से इज्जत नहीं मिल सकती है। आपको सम्मान तभी मिलेगा जब आप खुद का सम्मान करेंगे। नंबर टू, बात बात पर माफी मांगना बंद करें। जो लोग बिना सोचे समझे लगातार oh I am sorry, oh sorry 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 sorry, oh I am so sorry, ये जो कह रहे होते हैं ना, उनकी आमतौर पर वैल्यू कम होने लगती है और लोग उन्हें हल्के में लेने लगते हैं। वहीं हर बात के लिए खुद को दोषी मानते हुए बार बार सॉरी बोलने की हैबिट आपके व्यक्तित्व और रिलेशन के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। माफी मांगने का एक समय और स्थान होता है। कभी-कभी आप गलतियां करते हैं जो परिवार और दोस्तों को प्रभावित करती हैं, जिसके लिए आप उनसे माफी मांग सकते हैं। ऐसा भी नहीं है कि कभी ना मांगे, मांगे। लेकिन अगर हर छोटी-छोटी बात के लिए हर घंटे आप सॉरी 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 बोलते रहेंगे ना, तो आप जिंदगी भर सॉरी ही बोलते रह जाएंगे, खास करके वर्क प्लेस पर, क्योंकि सब चाहते हैं जहां पर वो वर्क करते हैं लोग उन्हें सम्मान दें। लेकिन बार-बार बिना गलती के सॉरी बोलने की हैबिट के कारण इससे उल्टा आपकी वैल्यू कम हो जाती है। वहीं जब किसी की इज्जत की जा रही होती है ना, तो लोग उसे ज्यादा सीरियसली लेते हैं और उसकी बातों पर अमल करते हैं। नंबर थ्री, कम्युनिकेशन स्किल को इंप्रूव करें।
आपने अपने आसपास ऐसे लोगों को देखा होगा जो बहुत ज्यादा बातें करते हैं, लेकिन उनकी बातें कुछ खास नहीं होती हैं और लोग उनकी बातों को वेस्ट ऑफ टाइम समझते हैं। इतना ही नहीं, ऐसे इंसान पर लोग ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं और उनकी वैल्यू नहीं करते हैं। इसीलिए जब भी आप किसी से बात करें तो सोच समझकर बात करें, बेतुकी या सब्जेक्ट से भटक कर बात ना करें। वहीं अपने शब्दों का चुनाव अच्छे से करें और आपकी बातों का सामने वाले पर क्या असर होगा इसके बारे में भी सोचें। इसके अलावा अगर कोई आपस में बातचीत कर रहा है तो बीच में ना बोलें और जब कोई आपसे एडवाइस मांगे तभी बात करें। याद रखें, आप कम से कम बोलें पर ऐसा बोलें कि आपको सुनने वाले आपकी बातों से इंप्रेस हो जाएं। नंबर फोर, दूसरों का सम्मान करें और सम्मान पाएं। सीधी बात है, आप दूसरों को जितना सम्मान देंगे उतना ही आपको लोगों से सम्मान मिलेगा। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको respect करें, आपकी वैल्यू करें, तो पहले आप लोगों की इज्जत करें। मतलब आप जैसा व्यवहार चाहते हैं वैसा ही दूसरे लोगों के साथ में करें। लोग जितनी इज्जत आपको देते हैं उनको उतनी इज्जत जरूर दें। वहीं दूसरों से respect पाना भी आसान नहीं होता है। किसी का डिसरिस्पेक्ट करके आप उसके दिल में अपने लिए जगह नहीं बना सकते हैं। वहीं आप तभी लोगों का दिल जीत सकते हैं जब आप उन्हें प्यार देना जानते हो। इसी के साथ ही चाहे आप उनकी बातों से सहमत ना हो, पर फिर भी आपको उनकी बातों को गौर से पूरे सम्मान के साथ सुनना चाहिए। आपकी बात अलग-अलग हो सकती है, लेकिन आपको उनका मजाक या अपमान नहीं करना चाहिए। सम्मान सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलता है जो ईमानदार होते हैं और जो दूसरों का सम्मान करना जानते हैं, क्योंकि आपको आपके व्यवहार के दम पर इज्जत मिलती है। नंबर फाइव, हर वक्त किसी के लिए अवेलेबल नहीं रहें। किसी को टाइम देना, किसी की हेल्प करना अच्छी बात है, लेकिन बिना कुछ बोले हर टाइम हर किसी की बात सुनना और ज़्यादा से ज़्यादा अवेलेबल रहना भी सही नहीं होता है। ऐसा करने से आप खुद ही अपनी वैल्यू डाउन कर दोगे और सभी काम करने के बाद भी लोग आप पे ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे और आपके पीठ पीछे आपका मजाक ही उड़ाएंगे। इसीलिए अपनी वैल्यू बनाए रखने के लिए आप खुद को बिजी रखें, लोगों के लिए थोड़ा कम अवेलेबल रहें। इसी के साथ ही लोगों की हेल्प करें, लेकिन अपना सब काम छोड़कर नहीं। जब आप अवेलेबल हों तब आपको उनकी हेल्प करनी चाहिए। अगर आप फ्री नहीं हो तो साफ मना कर दें। नंबर सिक्स, वादे और कमिटमेंट के पक्के रहें। दोस्तों, respect पाने के लिए ये अब तक की सबसे इंपॉर्टेंट एक्शंस में से एक है। यदि आपने पास्ट में अपने द्वारा किए गए कमिटमेंट्स को हल्के में लिया था तो अब से ऐसा ना करें, बल्कि हमेशा कमिटमेंट और प्रॉमिस का सम्मान करें। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज्जत करें, कभी भी किसी से झूठे वादे, झूठी बातें ना करें और जो आप कहते हैं उसे पूरा करें।
अगर आप अपनी बात के पक्के हैं तो हर कोई आपकी इज्जत करेगा ही करेगा। वहीं अगर आप लोगों से झूठ बोलते हैं तो कोई आपका अपमान करे तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। लोग आप पर एक पैसे का भरोसा नहीं करेंगे अगर आप झूठ बोलते हुए पकड़े गए या कहीं लोगों को सुनने में आया। इसलिए अपनी कही बातों पर गौर करें और जो कहते हैं आप उसको पूरा करने का दम रखें, तभी कहें। या इसका उल्टा कहें कि जो आप पूरा कर सकते हैं वही प्रॉमिस करें, तो ही लोग आपकी respect करेंगे। नंबर सेवन, दयालु बने। दुनिया में मान सम्मान पाने की चाहत सबकी होती है, लेकिन इज्जत खुद ब खुद मिलने वाली चीज नहीं है। ये कमानी पड़ती है, ये आपके काम से मिलती है, आपके बिहेवियर से मिलती है। इसलिए दोस्तों, अपने लाइफ पार्टनर और बच्चों से लेकर अपने कलीग और यहाँ तक कि पूरे दिन में मिलने वाले सभी लोगों के प्रति हमेशा पोलाइट रहें। ये बातें कहना आसान है लेकिन करना आसान नहीं है, खासकर जब आपका दिन खराब हो। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार किया जाए तो दूसरों को भी वही सम्मान दें जो respect आप खुद के लिए चाहते हैं। वही समाज में मान सम्मान पाने की लालसा, उम्मीद सबके मन में पैदा होती है। इज्जत, आदर, सम्मान एक ऐसी चीज है जो हर कोई पाना चाहता है। इसलिए आप भी दूसरों के प्रति दयालु का भाव रखें और तब लोगों की नजर में आपकी वैल्यू और बढ़ जाएगी। नंबर एट, एक अच्छा लिसनर बने। यदि आप चाहते हैं कि आप लोगों की नजरों में एक अच्छा इंसान बने, एक ऐसा इंसान जिसकी सब इज्जत करें, तो आपके अंदर एक खासियत जरूर होनी चाहिए और वो खूबी ये है कि आप एक अच्छे लिसनर बने और लोगों की बातों को गौर से सुने। ये काम जितना आसान है उतना ही मुश्किल भी है, क्योंकि अधिकतर लोग जब बातें कर रहे होते हैं तो उनका सारा ध्यान सामने वाले की बातों को सुनने से ज्यादा इस बात पर होता है कि वो उनकी बात खत्म होने पर क्या कहेंगे। वहीं सामने वाले की बात सुनने के बजाय अपनी बात कहने में लगे होते हैं, बस दे दनादन दे दनादन कहे जाते हैं। ऐसे में अगर कोई अपनी बात कहने से ज्यादा सामने वाले की बात पर ध्यान देता है तो सामने वाले की पसंद बन जाता है। इसलिए अगर आप भी सामने वाले की बात को ध्यान से सुनेंगे, गौर से सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो आप भी उसकी पसंद बन जाएंगे और वो आपकी इज्जत करेगा और आपसे बात करना पसंद करेगा। नंबर नाइन, किसी के ऊपर डिपेंड मत रहो। अपनी और अपनी लाइफ की जिम्मेदारी खुद लो और किसी से कुछ उम्मीद मत करो, क्योंकि जब आप दूसरों पे डिपेंड रहते हो तो दूसरों की नजरों में आपकी वैल्यू डाउन हो जाती है और कई बार तो ये बात आपकी सेल्फ respect पर भी आ जाती है। इसीलिए किसी के ऊपर डिपेंड मत रहो और अगर आप किसी सिचुएशन में फंस गए हो तो आप किसी से हेल्प के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हो, पर अगर वो आपकी हेल्प करने से मना कर दे तो उनके पीछे मत पड़ो। नंबर टेन, किसी से सारी बातें मत बताओ।
जब भी हम किसी से बात करते हैं और एक दूसरे से लाइफ के बारे में पूछते हैं तो हम एक्साइटमेंट में आकर एक एक चीजें डिटेल में बताने लगते हैं। फिर चाहे सामने वाले को सब सुनने में इंटरेस्ट हो या ना हो, लेकिन हम अपनी सारी स्टोरी एकदम बड़बड़ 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 बड़ बताते जाते हैं। इससे सामने वाला आपसे जल्दी ही बोर हो जाता है और उसको लगता है कि यार आप तो अपनी ही चलाते रहते हो। ऐसे में उसकी नज़र में आपकी वैल्यू डाउन हो जाती है। इसीलिए जब भी बात करें तो सामने वाले इंसान के इंटरेस्ट के हिसाब से बात करें। देखोगे उसे क्या पसंद है, उसके रिस्पॉन्स से आपको समझ में आ जाएगा। और जब भी वो इंसान आपके बारे में पूछता है तो उतना ही बोलें जितना ज़रूरी है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, comment में comment करके जरूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching.